सद्गुरु श्री ब्रह्मा चैतन्य महाराज गोंधव लेकर इनका प्रवचन 15 नवंबर चिन्ता की जड़ मैं करता हूं के भाव में है क्या हमें आनंद खोजने कहीं और जाना पड़ता है? नहीं, जो स्वयम आनंद रूप है उसने अपनी ही तरफ से मान लिया है कि मैं दुखी हूं एक आदमी अपना मूह आइने में देखने गया किन्तु वो उसे नहीं दिखाई दिया तब एक आदमी बोला मैं दिखता हूं और ऐसा कहकर उसने आइने पर जमी धूल पोंची और उससे उसमें देखने को कहा और तब उस आदमी को उसमें अपना मूह साफ दिखाई दिया यही साधु संत किया करते हैं वे हमसे कहा करते हैं कि तू ही ब्रम्भ रूप है यानि तू स्वयम सिध्ध और आनंद रूप है लेकिन हम क्या करते हैं, हम समझते हैं कि ये ग्रहस्थी हमारी है और इसलिए उसका सारा सुख दुख हम अपने उपर लाद देते हैं जिसने उसे उत्पन्न किया है, उसमें उसकी रक्षा करने की शक्ती होती है और अपनी इच्छा के अनुसार वो उसकी रक्षा करता भी रहता है किन्तु हम व्यर्थ ही अपने को उसका करता मानकर सारी चिन्ता किया करते है वैसे सच पूछो तो हमारे हाथ में है ही क्या जो परमात्मा करना चाहता है वो वही करता है किन्तु हम मात्र व्यर्थ चिन्ता करके दम तोड़ते हैं, इसलिए चिन्ता छोड़कर हम भगवान की शरण जाएं, हम उसके होकर रहें, तो हमें सुख दुख ना हो, तब हमें उस आनंद का लाब होगा. चिन्ता बड़ी अजीब होती है, एक आदमी को उसके लड़के को अच्छी नौकरी मिले, इसलिए चिन्ता थी, बाद में लड़के को मन लायक नौकरी मिल गई, तो उसे उसकी शादी की चिन्ता होई, कुछ समय बाद उसकी शादी भी होई, लेकिन फिर बहु का व्यवहार गर में अच्छा नहीं है, ये देख कर उसे चिन्ता होई, उसके बाद उसे बच्चा नहीं होता, इसकी चिन्ता होई, कुछ समय बाद बहु को बच्चा हुआ, लेकिन फिर उसके बाद उसे आंकडी आने लगी, तब उसकी चिन्ता उसे सताने लगी, अंत में कुछ समय बा को ही आंकड़ी आने लगी और चिंता करते करते उसका दम तूड गया चिंता हमें भगवान से अलग करके काल के हवाले करती है और हम काल के हवाले हुए कि हमारी बुद्धी भ्रष्ट हो जाती है सच पूछो तो चिंता की जड़ एहंकार ममत्व और करतृत्व के भाव में है और खुद करतृत्व के भाव का मूल भगवान के विस्मरण में है व्यवहारी आदमी बड़े चतुर होते हैं वे भगवान को साक्षी रखकर चिंता करते हैं ये तो उससे भी बड़ा अपराध है अतह चिंता होना स्वाभाविक है ये धारणा ही हमें अपने मन से निकाल देनी चाहिए चिंता हमसे क्यों नहीं छूटती इसका उत्तर बिलकुल सरल है असल बात ये है कि चिंता ने हमें पकड़ने के बजाए हमने चिंता को कसके पकड़ रखा है तो फिर वो आखिर चूटे भी कैसे जिसने भगवान को अपना बना लिया उसे फिर चिंता करने की जरूरत नहीं रह जाती संकट आने पर चिंता नहीं करनी चाहिए ऐसी दृष्टी हो कि भगवान जो करता है वो अपने हित के लिए ही करता है जान की जीवन स्मर्ण जै जै राम